नमस्कार दोस्तो मैं डॉक्टर निकिल आपका बहुत बहुत श्वागत है मेरे युटूब चैनल पे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि किस तरह हम होमोपेथिक दवाओं से अपने साइज को बढ़ा सकते हैं अपने साइज को इंक्रीज कर सकते हैं किस तरह से साइज को हम मोटा कर सकते हैं आज कल की लाइब स्टैल में पुरसो मिया समस्या सबसे ज़्यादा हमें देखने को मिलती है कि बहाँ इस समश्य से बहुत ज़्यदा परिशान रहते हैं कि हमारा साइज छोटा है, उसमें पतलापन देखने को मिलता है मोटा नहीं है, यहाँ समश्याएं उन्हें काफी लंबे समय से परिशान करते रहती है और दिमाग में कही तरह के विचार उन्हें चलते रहते हैं बहुत सारी दवाओं का वहाँ यूज करते रहते हैं पर साइज में मोटा पन, पतला पन हमें देखने को मिलता है साइज में टेडा पन भी हमें कई पूर्सों में देखने को मिल रहा है बहा किस कारण की वज़े से हमें यहां टेड़ापन देखने को मिलता है इस प्रॉबलम का सालूशन भी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ यदि आप साइज को लेकर काफी लंबे समय से परिशान है और कुछ बैक्ति में जनेटिक फैक्टर हमें देखने को मिलता है कि उनका जनेटिक फैक्टर होने की कारण उनका बचपन से ही साइज छोटा होता है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि भारत देश में एक नॉर्मल साइज क्या होता है और किस तरह से यदि उनका size छोटा है तो किस तरह से होमोपेथिक दवाओं से बहाँ अपने size को बढ़ा सकते हैं यदि आपका भी size छोटा है आप अपने size को मोटा करना चाहते हैं या उसमें टेड़ा बन देखने को मिल रहा है तो इस वीडियो में जो जानकारी आपको मैडिसिन की बताने वाला हूँ उस दवाओं का आप यूज कर सकते हैं यदि परिवार में फैमली में किसी को सया समश्या है या दोस्त में यहाँ प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल शियर करें मैडिसिन को अच्छी तरह से समझे और मैडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें तो चलिए देर न करते हुए इस वीडियो को सुरू करें दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल से जूढ़ना चाहते है तो रेट कल की बटन दबा कर चेनल को सब्सक्राइब करने, 37 वेल आइकन की घंटी को जरूर पेश करके रखें, ताकि सभी लेटेस्ट मैडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सकें, तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं, दोस्तो बात करेंगे साइज की पॉब्लम् और तनाओ की अवस्ता में 4.6 इंच एक नॉर्मल साइज माना जाता है, 4.6 इंच एक नॉर्मल साइज होता है, यदि आपकी तनाओ की अवस्ता में 4.6 इंच यदि आपका है, तो आपको किसी भी तरह की मेडिकेशन लेने की आवशक्ता नहीं है, यदि आपका इससे साइज बहुत ही ज़्यादा कम है तो आपको यहां जो मैं दवाई बताने वाला हूँ मैडिसिन लेने की आवशकता है फिर भी यदि आप अपने साइज को इंक्रीज करना चाहते हैं मुटाई कम है तो आप यहां मैडिसिन का यूज कर सकते हैं मुटाई का कम होना, पतलापन होना, साइज का चूटा होना यह समश्या यदि पुरसों में है तो बहाँ पार्टनर को पूरी तरह से संतुस्ट नहीं कर पाते हैं योन संबंद जब भी बहाँ बनाते हैं तो संतुस्टी उनमें प्रॉपर तरीका से नहीं मिल पाती है और जै इसमें testosterone label की कमी देखने को मिलती है तो उसमें टेड़ापन हमें size में देखने को मिलता है और जिनमें टेड़ापन है उसमें किन होमोपेथिक दवाओं का यूज करेंगे ये जानकारी में देने वाला हूं तो सीधे चलते हैं दोस्तों medicine की तरह पहले नंबर पे very effective होमोपेथ जाओं को लेकर और भी ऐसी कई समझ्चा हैं उनको दूर करती है एक्जमपल पर आप मैं आपको बताओं तो importance के case में यहां बहुत ही अच्छा काम करती है ढीले पन में यहां बहुत ही अच्छा काम करती है और यहां जो नसे होती है उसमें improvement हमें देखने को मिलता है यदि आपका size होटा है और उसे आप मोटा करना चाहते हैं तो जो नसे होती है उसकी blood supply को बढ़ा देती है blood supply जैसे ही दीरे-दीरे करके बढ़ती है तो size में मोटा पन पतला पन हमें देखने को नहीं मिलता है और size दीरे-दीरे करके बढ़ने लगता है यहां male reproductive organ में बहुत ही नाम को next और very effective homopathic medicine इडोनिया बल्गेरिस साइडोनिया बल्गेरिस medicine का नाम आप जानते हैं यहां हमारे size को लेकर काफी अच्छा काम करती है size के साथी साथ यहां बहुत सारी ऐसी हमारी समश्या हैं जिनको यहां cover करके चलती है यदि आपके size में पतला पन है यदि आपका size छोटा है आप genetic factor के history के case में आते हैं और आपका बचपन से ही यहां problems आपको देखने को मिल रहा है कि आपका तनाव की अवस्ता में 4.6 inch भी नहीं है इससे भी आपका size कम है तो आपको यहां medicine लेने की आउशकता है Cydonia Busholder Tincture Farm में यूज की जाती है आधिकब गुंगुने पानी में 20 भुन सुबा 20 भुन दोफैर में 20 भुन रात में इस medicine का use किया जाता है 30 potency में इस medicine का use किया जाता है 30 potency में चारबुन Tung Lose दिया जाता है चारबुन सुबा और चारबुन शायम को continue दो से तीन मैने तक इस medicine को ले सकते हैं सांती साथ यह हमारे साइज को लेकर और भी सीगर पतन की जो समश्या है उसे भी cover करती है और जो तनाओं की अवस्ता है तनाओं proper तरीका से नहीं आ पाता है और जो पतलापन हमें देखने को मिल रहा है बहाँ भी इसे cover करके चलती है साइडोनिया वल्गेरिस इस medicine का नाम है मैं पिक्चा लगा देता हूँ आप इससे अच्छी तरह से देख लेजिए नेच्ट है दोस्तों massage oil यहां massage oil काफी effective है यहां size को बढ़ाने के लिए नसों को improve करने के लिए और मोटाई को बढ़ाने के लिए इस medicine का इस oil का use किया जाता है RAPL 154 African oil है इसका use किया जाता है डेली आप इसका use कर सकते हैं इस तरह से हम जञाते हैं और कसरा करते हैं तो हमारी body में dreamlement होता है यदि हम इस massage oil का use करते हैं और डेली हम इसको exercise में use लेके आते हैं मसाज करते हैं तो हमारा size में improvement देखने को मिलता है वहां की नसों में तनाव हमें देखने को मिलता है तो जब भी आप मालिस करें तो पानी नहीं लगना चाहिए आदे घंटे तक उस पार्ट में इस वात का हमें विसेज ध्यान रखना है Next medicine है दोस्तों जिनमें टेड़ा पन हमें देखने को मिलता है टेस्टिस्टों लेवल उनका काम हो जाता है तो टेड़ा पन बहुत सारे पुरसों में हमें देखने को मिलता है तो उन्हें medicine यूज करनी है टेस्टिस सिकाटी 3X में टेबलेट्स आती है टाइचुरिशन फार्म में आती है चार गोली सुबा 4 गोली दोफैर में चार गोली जात में मिठी है गोली चूज के खाएँगे यहां हमारे टेस्टिस्टों लेवल को बढ़ा देती है जिसके कारण जो टेड़ा पन हमें कई पुरसों में देखने को मिलता है तो धीरे धीरे करके टेड़ा पन उनका ठीक हो जाता है तो यहाँ जो चार मैडिसन है इसको proper medication यदि आप लेते हैं तो टेड़ा पन, पतला पन, size के इसू पूरी तरह से ठीक हो जाता है यदि आपको किसी भी तरह कोई भी confusion है तो live clinic में रातरी 9 बजे में daily live आता हूँ तो रातरी में आप पूछ सकते हैं यदि आपको काफी लंबे समय से तेड़े पन से आप परिशान है या size का बहुत जादा issue आपको आ रहा है तो concernancy भी आप ले सकते हैं इसके मैं whatsapp number देता हूँ discussion box के नीचे पूरी जानकारी दी गई है online concernancy ले सकते हैं तो आसा करता हूँ दोस्तों या वीडियो आपको अच्छा लगा है वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें रेटकर की बटन दबा कर चैनल को सस्क्राइब करके वी वेलेकन की घंटी को जरूर पेस करें दोस्तों मिलते हैं कल फिर नेक्स वीडियो में तब तक की लिए जय हिन जय वारत बंदे मातरा